Welcome to my YouTube channel SM medical knowledge. दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel SM medical knowledge में। दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं हम एक टैबलेट एक टैबलेट का कॉम्बिनेशन जैसे ciplactin dexona के बारे में। दोस्तों इन दोनों टैबलेट को जब आप एक साथ लेते हैं तो Friends आपका वेट बढ़ता है। तो Friends आज इसी के बारे में बात करने वाले हैं। दोस्तों इन टैबलेट का यूज़ आप में से काफ़ी दोस्तों ने किया होगा या काफ़ी दोस्त इस टैबलेट को यूज़ करने के बारे में सोच रहे होंगे, लेकिन एक बात को लेकर डर आपका आपके मन में हमेशा रहता है कि जब तक हम इस टैबलेट का यूज़ करते हैं तो Friends वेट बढ़ता है, लेकिन जैसे ही इस टैबलेट को लेना बंद कर देते हैं, छोड़ देते हैं, तो Friends आपका जो वेट है वो पहले वाली कंडीशन में आ जाता है। तो Friends इसी प्रॉब्लम को ध्यान में रखते हुए मैं यह वीडियो बना रहा हूँ। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बताएंगे कि आप यह टैबलेट लेना बंद करने के बाद आपका वेट जो है वहीं पे वहीं रुका रहेगा।
दोस्तों
तो Friends वही वेट कैसे रोकना है इस बा, इसके बारे में बात करेंगे। तो Friends इस वीडियो में बात करेंगे यह टैबलेट कब लेनी चाहिए और कब तक लेनी चाहिए या इसका ड्यूरेशन क्या होगा Friends, तो सभी बात करेंगे।
Friends तो
और दोस्तों बात करेंगे इस वीडियो में हम को कि इन टैबलेटों के साथ में कौन सी एडिशनल medicine है जो लेनी चाहिए Friends आपको। तो बने रहिएगा हमारे साथ वीडियो में लास्ट तक। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, आपसे एक गुजारिश है, यदि आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो Friends हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। दोस्तों बेल आइकन को प्रेस करके इसे ऑल पर क्लिक करें, इससे हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहेगी। दोस्तों जब आप इन दोनों टैबलेट को टैबलेटों को एक साथ लेते हैं तो Friends आपका वजन बढ़ता है और आप एक तंदुरुस्त तंदुरुस्त पर्जन दिखाई देने लगते हैं। तो दोस्तों अब बात करें इन टैबलेट को कौन कौन ले सकता है, तो Friends इन टैबलेटों को अट्ठारह वर्ष से पचास वर्ष के पर्जन ले सकते हैं। दोस्तों यह टैबलेट लेडी और जेंट्स दोनों ले सकते हैं Friends. दोस्तों अब बात करें इसके लेने के तरीके के बारे में, तो दोस्तों एक टैबलेट डेक्सा और एक dexona और एक टैबलेट ciplactin. तो Friends दिन में दो बार सुबह शाम करके एक एक टैबलेट आप लगातार ले सकते हैं। दोस्तों इन दोनों टैबलेटों को एक साथ आपको 20 दिन तक लेनी होते हैं। 20 दिन के बाद Friends आप dexona टैबलेट को दिन में एक बार कर सकते हैं। दोस्तों 20 दिन के बाद dexona टैबलेट एक क्यों लेनी चाहिए, क्योंकि Friends यह एक स्टेरॉइड है और यह मसल्स को बूस्ट करता है और जो 20 दिन में यह बहुत अच्छी तरीके से कर सकता है, कर देता है Friends. उसके बाद इसका यूज़ बंद कर देना चाहिए धीरे धीरे करके।
बात करें
वज़न को घटने से कैसे रोकते हैं, कैसे रोकना होता है Friends. Friends आप इसके साथ में इन टैबलेटों के साथ में एक लिवर सिरप और एक एंजाइम सिरप ले सकते हैं, इससे काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और दोस्तों आपको अपनी डाइट पर भी ध्यान देना होता है। आप अपनी डाइट में Friends सुबह के टाइम केले, दूध और Friends पनीर, दही या दूध से बने हुए जो प्रोडक्ट होते हैं Friends वे ले सकते हैं। और Friends आप अंडा ले सकते हैं यदि आप अंडा अंडे का सेवन करते हैं Friends. इसमें काफ़ी अच्छी मात्रा में प्रोटीन, इन सब चीज़ों में काफ़ी अच्छी मात्रा में प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट होता है Friends, और यही आपका वजन घटने से रोकते हैं। Friends dosoto यदि आपको हमारी वीडियो से थोड़ी भी नॉलेज प्राप्त हुई हो तो Friends हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। और दोस्तों बेल आइकन दबाकर इसे ऑल पर क्लिक करें, इससे हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहेगी। और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए Friends, इससे इसमें हेल्थ से रिलेटेड और medicine से रिलेटेड वीडियो आपको हमेशा मिलती रहेगी और अच्छी अच्छी वीडियो मिलेगी Friends, बिल्कुल सिंपल वे में।